पूर्व वित्यमंत्री जयंत मलाया के जन्म दिन पर अमरत महसम मनाया गया अमरत महसम में मुक्यमंदे शिवराज सिंग चोहान ने कहा है कि दमो जयंत मलाया के बिना अधूरा है वहीं बीजेपी महासचेव कैलाश विजयवर्गिया ने हाथ जोड कर मलाया से माफी भी मांगी पार्टी दिगजियों के भाषणों के बाद अब नए स्यासी समीकरोडों को लेकर कयास बाजी का दौर शुरू हो गया है मदरपदेश बीजेपी के दिगजस नेता और पूरवित्तमंत्री जयन्त मलाया के 75 जन्मदीन के मौके पर अमरित महतस्वा कारिकरम का एजन किया गया कारित्रम में बीजेपी के आलानेता शामिल हुए बीजेपी के राश्ट्री महासची उने इस मौके पर कहा कि जैंत मलैया को नोटिस देना बीजेपी की भूल बताया इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि नोटिस के बाद भूपाल से लेकर दिल्ली तक के निताव से उन्होंने बात की थी वैक्ती भूल कर सकता है वैसे ही पार्टी से भी भूलो सकती है इसलिए मैं राष्ट्री महामंत्री होने के नाते आप से हाथ जोड़ कर माफी मांगता हूँ कि अधिया त्यार होता है इसलिए उससे बिलकुल ना खुष्टा और मैंने वह अप्नी शिकायत यहां से लेकर दिली तक कि आज तक तक नहीं किसी को उधाये निया आपको ने पता है पर आइले बता रहा है और में राष्ट्री महामंत्री होने के नाते है वेक्ती भूल करता इस मौके पर मुख्यमांत्री शुरार सिंग चौहार ने कहा कि जोयन्त मलाया 75 साल के हो गया लेकिन लगते नहीं है कोई ये ना समझे कि ये रिटार्मेंट काल करम है अभी तो उन्हें और काम कर रहा है सिंग ने कहा कि मलाया के बिना दमो अधूरा है जब तक सांती से काम निकले सांत और सालिंग लेकिन अगर गडबड हो जाए तो जैन्त भाई रोदर रूप भी धारन करते है अब पालिटी का काम अगर दिया तनमेता के साथ मुझे याद आता है कोई भी काम जैन्त भाई को दिया हो उसको बहतर ढंग से क्योंकि ठाकरे जी की सिक्षा दाई बता रही थी है उनकी छत्र छाया में संग्ठन का काम करना सीखा अब गोपाल भाई बैठे हैं गड़ा कोटा में गोली चल गई तब भी साइद अरजुन सिंग थे मुख्य मंत्री अब गड़ा है अरजु जीते थे 84 में बाई एलेक्षन पता है कि नहीं पहली बार जीते थे 84 में उप्चुनाओं लडा था और उस भयानक माहुल में जब आतंग का राज्टा उस आतंग को तोड़ने गढ़ा कोटा में घुसे थे जिन्त माई और लोगों को आत्मिस्वास से भरने का काम की है जब संक्षन का काम हो तो संक्षन का काम यह बात सच है कि दवोजन्त मलेया जी के बिना अधूरा है यह आज मैं करूं जिम्मेदारी हर दिल पे हर दिल को उन्हों ना राज किया देखो हर जीत तो चलती रहती जी कि मद्द प्रदेश की अगर हालत बदलनी है तो सिचाई क व्यवस्था करनी है क्योंकि खेती अर्थ व्यवस्था की रीड है और मद्ध प्रदेश टप पन के का पन पे का जब सचाहिए उजनाओं का जाल बिछ जाए मैंने सोचा सिवराज कौन को बनाएं तब भी मेरे सामने नाम आया स्री जियन्त मलईया और बाद में फिर्मेंट का खजाना समाल के रखें आपको आज गर्व के साथ बता रहूं मद्ध प्रदेश कभी घाटे में नहीं रहा रेवेन्यू सर्प्लस इस्टेट रहे हैं हम और तब लगए जिम्मेदार वित्मत्री कौन होगा तब भी फिर एक ही नाम ध्यान आया स्री जियन्त मलईया ऐसा साथ निवाते आप कल्पना नहीं कर सकते हैं गंभीर से गंभीर जिम्मेदारी का काम आप जैन्त भाई को दे दो और भूल जाओ फिर पलट के देखने की जगवत नहीं है यह योगता बहुत कम लोगों को प्राप्त होती है जैन्त भाई मैं आप करनी हूं मैं आपका आभारी हूं आपने मधप्देश की जन्ता की बहतर सेवा किये और मधप्देश को सम्रिद और विक्षित बनाने में आपने अपना सर्व स्रेष्ट योगदान दिया है दरसल 25 ओक्टोबर 2020 को दमों से कॉंग्रेस स्विधायक राहूल सिंग ने कॉंग्रेस से स्तिफा दे दिया था इसके बाद वे बीजेपी में शामिल हो गये 17 अप्रेल 2021 को दमों सीट पर उप्चुना हुआ यहां बीजेपी ने राहूल सिंग को उमीदवार बनाया जबकि कॉंग्रेस से अजय कुमार टंडन मैदान में थे उप्चुनाव में राहूल सिंग कॉंग्रेस के अजय कुमार टंडन से 17,089 वोटों से हार गये थे हार के लिए बीजेपी प्रत्याशी ने जयन्त मलाया को जिम्यदा ठहराया जिसके बार पार्टी की प्रदेशिकाई ने मलाया को नोटिस दिया हलाकि दो महीने बाद नोटिस निरस्त कर दिया गया अब फिर से दिगजों के कारिक्रा में शामिल होने के बाद सियासी कया आजबाजी का दौर शुरू हो गया है आइनेच नियूस के लिए बोपाल से मनिश कांत जैन की रिपोर्ट